Hello and welcome to my channel. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी mini chandni plant की प्रोपिगेशन जो सामने आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। ये प्लांट दरअसल जो Chandni plant होता है उसी की ड्वार्फ वैरायटी होती है या मिनी वैरायटी होती है और इसको हम crape Jasmine भी कहते हैं। जैसे कि Chandni plant को हम बहुत इजीली प्रोपिगेट करते हैं स्टेम्स के साथ, वैसे ही फ्रेंड्स हम इस प्लांट को भी घर पे उगा सकते हैं। तो चलिए मैं आपके साथ दो इम्पॉर्टेंट चीज़ें शेयर करती हूँ। ये मैंने cuttings इस प्लांट से ले ली। ये हमारे घर के पास ही लगा हुआ था, टेंपल के बाहर की जो बाउंड्री लाइन होती है वहाँ पे। तो पुजारी जी से पूछ के मैंने कुछ cuttings ली और मैंने दो दिन हो गए ये cuttings लिए हुए और इनको मैंने घर पे आके पानी की बोतल में भर के रख दिया। लेकिन ये जो प्लांट अभी आप देख रहे हैं काफ़ी मुरझाया हुआ सा, ये मैंने नर्सरी से ख़रीदा था लास्ट मंथ। साठ सत्तर रुपये में ये मेरे को मिला था शायद, या शायद हंड्रेड रुपीज़ का था। तो उस समय मुझे पता नहीं था कि हमारे लोकेलिटी में भी ये लगा हुआ है, तो मैं शायद ना ही ख़रीदती। तो जब मैंने इसको घर पे आके रिपॉट करा तो ये थोड़ा सा मुरझा भी गया, आप देख पा रहे होंगे कुछ पत्ते इसके सूख गए हैं, स्टेम्स भी सूख गई हैं और उतना अच्छा रिज़ल्ट नहीं आया है। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि ये प्लांट पूरी तरह से मर गया हो। एनीवेज, लेकिन मुझे इसकी cuttings मिल गई तो मैंने सोचा कि मैं इन cuttings को भी इसी प्लांटर में ही ग्रो कर देती हूँ और आपके साथ शेयरिंग भी हो जाएगी कि आपको अगर कहीं ये लगा हुआ दिखे तो आप ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है, आप फिर से इस प्लांट को अच्छे से पहचान लें। छोटे-छोटे इसके फ्लावर्स होते हैं, छोटे-छोटे ही इसके लीव्स होते हैं। चांदनी तो आपने देखा होगा, बस उसी को आप उसी के सारे लीव्स एंड फ्लावर्स की साइज़ को अगर छोटा कर देते हैं तो ये प्लांट होता है। बहुत ईज़िली ये आपको ये लगा सकते हैं घर पे। तो फर्स्ट स्टेप जो अभी मैं कर रही हूँ, जब भी हमारा प्लांट जो हम नर्सरी से लाते हैं अगर अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है तो हमने क्या करना होता है, उसकी जितनी भी ड्राई स्टेम्स एंड लीव्स होते हैं उनको कट कर दें और काफ़ी सारी प्रूनिंग कर देना चाहिए। ये बहुत ज़रूरी स्टेप होता है सो that जो प्लांट की एनर्जी जो है वो थोड़ी सी बच जाए और फिर से उसमें नए पत्ते आने के लिए हमें इसका ये सारा प्रूनिंग का काम करना चाहिए। तो अभी देखिए मैं मोस्टली जो भी डेड हैं स्टेम्स इनको मैं हटा दे रही हूँ और बाकी जो अभी सर्वाइवल में हैं उनको भी मैं थोड़ा सा कट करूँगी और इस प्लांट की एनर्जी को हम कंजर्व करेंगे। ये जो मैं स्टेम्स कट कर रही हूँ इनको मैं फेंकने वाली तो नहीं हूँ, मैं इनको रीग्रो करने की कोशिश करूँगी और इन, अभी मैं आपके सामने चेक करके बताती हूँ कि इनमें सर्वाइवल के चांसेस हैं कि नहीं हैं।
और साथ में ही हम स्टेम्स जो नई वाले प्लांट की लेकर के आए हैं, ये भी मैं आपको दिखाती हूँ कैसे लगाना है। आप पाँच या छः इंच की स्टेम्स इसकी ले लें, तीन चार, और आप इसको बड़े इजीली घर पे लगा सकते हैं। ये देखिए मैंने थोड़ा सा लंबी ली है, स्क्रैच करके दिखाती हूँ, ग्रीन सा है ये। तो ये वाली स्टेम कटिंग तो हमारे बहुत अच्छे से ये रिज़ल्ट्स देने वाली है। देखिए मट्टी ऑलरेडी गीली है, इसमें गोबर की खाद मिली हुई है ट्वेंटी परसेंट और सेवेंटी परसेंट garden soil है और टेन परसेंट इसमें रेत का मिक्सचर बना हुआ है। ये वाली जो है ये थोड़े से जो डाइंग प्लांट है उसकी स्टेम है, लेकिन ये फुल्ली ब्राउन नहीं हुई है, इसमें अभी भी स्लाइट येलो टिंज है, तो मैं इसको भी ग्रो कर लेती हूँ। फिर कोशिश करते हैं कि ये भी उग जाना चाहिए। और कुछ एक्स्ट्रा पत्ते मैंने अभी कट कर देने हैं ताकि ये स्टेम्स हमारी अच्छे से उग जाएं। ये भी उग जाना चाहिए। थोड़ा सा येलो है ये, बट एनीवेज ट्राई करने में कोई हर्ज नहीं है। मिट्टी हमारी ऑलरेडी उपजाऊ है ही, कुछ एक्स्ट्रा एडिशनल फर्टिलाइज़र तो मैं नहीं डालूँगी। आप देख रहे होंगे फ्रेंड्स, कुछ जो पत्ते हमारे नई वाले स्टेम्स के भी येलो हो गए क्योंकि दो दिन से काफ़ी तेज़ धूप थी और मुझे इस कटिंग को रखना चाहिए था घर के अंदर शेडी एरिया में, लेकिन बाहर रखा एंड फिर मैं भूल गई, तो इसलिए मुझे थोड़ा सा गिल्ट हुआ। मैंने सोचा मैं पहले सब काम छोड़ करके ये cuttings को प्रोपेगेट कर देती हूँ और एक आपके साथ शेयर भी कर देती हूँ। ये देखें मट्टी ऑलरेडी गीली थी तो उसमें मैं स्टेम्स इंसर्ट करते जा रही हूँ। एक काम ज़रूर करना है, जब भी आप stem cuttings लगाएं आसपास की मट्टी को अच्छे से प्रेस कर दें ताकि रूट्स के आसपास एयर ना ट्रैप हो जाए। आ, मट्टी हमें इसलिए भी प्रेस करना होता है कि अगर यहाँ पे एयर गैप आ जाता है आ, मट्टी एंड स्टेम्स के बीच में, तो रूट डेवलपमेंट होती नहीं है और हमारी cuttings फेल हो जाती हैं। बहुत अच्छे से आप मिट्टी को प्रेस करें स्टेम्स के अराउंड। बस इस तरीके से आप इस प्लांट को लगा देना। पंद्रह दिन फ्रेंड्स लग जाते हैं रूट डेवलपमेंट होने में। और आप चाहें तो इसके जो काफ़ी सारे लीव्स हैं उनको कट भी कर दे सकते हैं, लेकिन मैं अभी लीव्स को कट नहीं कर रही हूँ क्योंकि मैंने पहले भी कई बार इसको प्रोपेगेट करा हुआ है, ये ऐसे भी लग जाता है। और जो येलो लीव्स हो गए उनको मैं बाद में सीज़र से हटा दूँगी। एंड पानी में भी आप इसको रखेंगे तो फिफ्टीन डेज़ में पानी में भी रूट डेवलपमेंट बहुत अच्छी हो जाती है। बस तीन चार दिन बाद आपको पानी बदलते रहना पड़ेगा। और मिट्टी में भी आप लगाएंगे तो भी टू वीक्स का टाइम तो मिट्टी में भी लगता है रूट डेवलपमेंट के लिए। तो ये आज है सितंबर थर्टीन्थ, मैं आपको इस महीने के एंड पे मैं इसको आपका रिज़ल्ट शो कर दूँगी और होपफुली हमारे प्लांट जो है अच्छा सा सक्सेसफुली ग्रो हो जाएगा। आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो यूज़फुल लगा होगा। मेरी यही कोशिश रहती है कि मैं अपने सब्सक्राइबर फ्रेंड्स को इंस्पायर करती रहूँ कि gardening करते रहें और इजी और चीप मेथड से करते रहें। Thank you so much.